नमस्कार मेरा गाउ मेरा देश यूपी एडिशन में आपका एक बार फिर बहुत सब्सक्राइब दर्शकों आज बात करेंगे बुलंद सहर विधान सभा की कि आखिर इस शहर सीट पे मनें सदर सीट पर कितना काम हुआ कितना काम पूरा हुआ और कितना काम रह गया अधूरा इस पर बातचीत करेंगे इस पर बातचीत करने के लिए हमारे साथ सेटिंग MLA की तरफ से एक नुमाइंदा जुड़ेगा और साथ ही साथ मुख के विपक्ष का चेहरा भी एक जुड़ेगा जो अपनी बात रखेंगे साथ ही हम यह जानने की कोशिश करेंगे कि आखिर बुलन शेहर में अब क्या कुछ चला है वहाँ की सियासी हवा क्या कहती है आखिर वहां का माहौल क्या है चुनाओ सर पर है ऐसे में बुलंड शेहर क्या कहता है इस पर बातचीत करेंगे दरशक हमारे साथ जुड़ेंगे फोन लाइस खुली हुई है लेकि उससे पहले आपको बता दू कि बुलंड शेहर में दरशल एक ऐसी घटना हुई कि जिसके चलते वहाँ पर बाइलेक्शन कराने पड़े क्योंकि वहाँ पर 2017 में जो विधाय जीते थे उनका नाम था विरेंदर सिंग सिरोही लेकिन विरेंद सिरोही की 2020 मार्च के माह में दुखद मौत हुई उनकी उसके बाद उनकी पत्म जो की दरशल हाउस वाइफ थी उन्होंने चुनाव लड़ा बाइलेक्शन में चुनाव लड़ने के बाद उशा सिरोही एक भारी वोटो के अंतर से जीती जीतने के बाद अब वो वहां की विधायक है तो 3 नवंबर 2020 को उशा जी वहां से विधायक बनती है तो क्या उशा जी ने जो बादे किये जो दावे किये उनको पूरा करके दिखाया बुलंद शहर की हकीकत क्या है और बुलंद शहर सदर का वोटर आखिर क्या कुछ है सोच रहा है समझ रहा है विकास हुआ है या फिर जन्ता को ऐसा लगता है कि सिर्फ जुम्ले वाजी की जो जलेबी है उसमें वो फस गया इस पर बातचीत करेंगे इस पर बातचीत करने के लिए हमारे साथ महमान जुड़ेंगे महमान के साथ-साथ हमारे साथ दर्शक भी जुड़ सकते है क्योंकि फोन लाइंस जो खुली हुई है लेकिन एक चीज़ का ध्यान रखीगा ये फोन लाइंस सिर्फ बुलंड शेहर सदर सीट के लिए है वहाँ की जनता ही हमको कॉल कर सकती है वहाँ की जनता हमसे बातचीत कर सकती है और अपनी बात रख सकती है साथी साथ ये भी बता सकती है कि आखिर वो क्या कुछ सोचती है क्या कुछ समझती है तो बुलंद शेहर की जंता क्या सोचती है क्या समझती है इस पर बातचीत करने के लिए हमारे साथ दर्शक भी जुड़ सकते है फोल लाइन्स खुली हुई है और साथ ही साथ महमान भी हमारे साथ जुड़ चुके है जल्दी आपको उनसे परिशे करवाएंगे चलिए तो हमारे साथ महमान भी जल्दी जुड़ेंगे उनसे हम बातचीत करेंगे इसके साथ इसाथ दर्शक भी हमारे साथ जुड़ सकते है नमबर लगाता टीवी स्क्रीन पर फ्लेश किये जा रहे है साथ ही जानेंगे कि बुलंच शहर क्या कुछ कहता है लेकर उससे पहले आपको उशा जी के बारे में थोड़ा सा उनका गड़ित समझाता हूँ तो उशा जी जो कि इस वक्त बुलंच शहर सदर सीट से विधायक है उनके बारे में बताते हैं कि उनके पास 56 लाख रुपए की एसेट है मतब 56 लाख रुपए की फॉपरटी है बताते हैं कि 17 लाख रुपए की जोलरी है उशा जी के पास और साथ ही साथ लखनों में एक चमचमाती कोठी जिसकी कीमत लगभग 40 से 50 लाख रुपए तो आपकी विधायक के पास खूब धन है धनवान है लेकिन क्या जनता भी उतनी ही धनी हुई क्या जनता के आर्थिक रूप से जनता का भी कुछ विकास हुआ या नहीं क्या जनता जो कल तक परिशान थी या किसी चीज को लेकर किसी मुद्दों को लेकर वो सरकार बदल रही थी तो जब वो सरकार बदल रही थी तो उसके जहन में जो कुछ चल रहा था क्या उसको लेकर वो सब कुछ हो पाया जो सोचा गया था तो बुलंच शेहर का क्या है हाल इसको जानने करें आज का कारिकरम मेरा गाओं मेरा देश यूपी अडिशन लेकिन उससे पहले सड़के देखिए सड़कों के हाल आपको दिखाते हैं यह ताजा तस्वीरे हैं बुलंच शेहर की सड़क पे गड़े हैं या गड़ों पर सड़क एक अच्छी खासी सुनी-सुनाई कहावत उत्तरपरदेश के परिपेक्ष में कहीं जाती है तो यह देखिए सड़कों का हाल आपके ट्रीव स्क्रिन पर सामने है और मेरे साथ जो नेता जुड़ें के अगर जुड़ चुके हों तो उनको भी यह तस्वीरे देखनी चाहिए कि बुलंच शेहर में आखिर क्या कुछ हो रहा है क्या कुछ चल रहा है लेकि साथ ही साथ सियासी हवा को समझने के लिए नेता हमारे साथ है जन्ता भी हमारे साथ चुड़े कि बुलंच शेहर के बारे में आपको बता रहे थे कि उशाजी के पास लगवग 56 लाग से जादा के ऐसेट मतलब प्रॉपार्टी है जो कि चला चल समपत्ती है 56 लाग से जादा इसके साथी साथ उनके पास शत्रा लाग से ज़ादा कीमत की जोलरी है जो उन network नामे में दर्शायी है साथी साथ उनके पास लखरों में, नहरों इंक्लेब में चमचमाधी कोठी है जिसकी कीमत लगभग 50 लाग रुप metropolitan तो धनवर्शा तो खूब हुई है उचाजी के घर लेकिन क्या बुलंच शेहर की जनता को कुछ मिला उनका कितना नफ़ा नुकसान हुआ इसको भी समझने के लिए जनता हमारे साथ सीधे जोड़ेगे इस कारेकरम का मकसद टूवे कम्यूनिकेशन को स्थापित करता है जहां पर हम खुद भी अपनी बात रखे नेता भी अपनी बात रखेंगे तो सबसे पहले हमारे साथ आनन चौधरी जी चुड़ चुड़ चुके हैं बीजेपी के नेता हैं इनसे हम बाचीत करेंगे इनसे हम चर्चा करेंगे तो आनन चौधरी सी बीजेपी नेता हमारे साथ बुलंच शहर से तो आनन चौधरी से बाचीत करेंगे आनन चौधरी जी आनन्द चौधरी जा आपको भी आवाज मिल रही है चले ठीक है एक बार फिर हम संभाद करने की कोशिश करेंगे सायद टेक्नलोजी का कुछ फर्क है हेर फिर है इसकी वज़े से चीजे जो है वो यहाँ पर खटी भड़ती नज़र आ रही है लेकिन जैसा कि हम बता रहे हैं कि बुलंड शेहर की बात करें हैं बुलंड शेहर दिल्ली से लगबग काफी दूर नहीं माना जाता दिल्ली के लोग अब डाउन भी करते हैं यहाँ पर काफी लोग हैं जो रूजगार की तलाश में आज भी दिल्ली आते हैं तो बुलन शहर खुद में कितना जादा सबल हूप आया इस पर चरशा करेंगे खुद में कितना जादा आज कुछ कर पा रहा है इस पर बातशीत करेंगे और इसके लिए हमारे साथ जैसा कि हम बता रहे हैं कि इस कारेक्रम में नेता भी जुड़ेंगे मेहमान भी जुड़ेंगे, दर्शक भी जुड़ सकते हैं, फोन लाइंस खुली हुई है ऐसे में बुलन शहर सदर से चुनावी हकीकत बाया करने के लिए कारक्रम है जहां पर चुनावी परपेक्ष के अगर बात करें तो जो भी लोग इस पूरी सेंटर में चुनावों के जो सेंटर में हैं, उन सब को जोड़ने की कोशिश की जाएगी यहां पर पत्रकार भी आप के साथ रहेगा, जो इसे पूरे समबात को मॉडरेट करेगा साथी साथ जनता भी जुड़ेगी, जिसको असल में वोट देना है और साथी साथ नेता भी जुड़ेंगे, जिनको असल में वोट लेना है तो यह लड़ाई, यह जो सियासी दंगल है, यह दरसल तब खत्म होगा जब मतपेटिया खुलेंगी मतपेटिया खुलेंगी, तो आखिर किसकी किसमत खुलेंगी, इस पर भी चर्चा है तो आखिर मतपेटिया खुलेंगी, किसकी किसमत पर चर्चा होगी, आने वाला वक्त बताएगा अभी का वक्त क्या है, अभी का वक्त है, सियासी हावा को टटोलने का अभी का वक्त है कि राजडीती किस ओर जा रही है, इसको समझने का यूवा क्या सोचता है इसको समझने का ग्रहनिया क्या सोच रही है इसको समझने का तो आखिर कैसे समझेंगे इसको समझने के लिए पैमाने है एडिकेशन शिक्षा का पैमाना है इसको समझने के लिए महंगाई का पैमाना है इसको समझने के लिए वो तमाम पैमाने है जिसक अगर पूर्वांचल को साधने की कोशिश है अगर पूर्व को साधने की कोशिश है तो कब बुलन शेहर की बात भी पदहान मंतरी नरेंदर मोधी या मुख्य मंतरी योग्याद इतनात के जुमां से निकलेगी ऐसे मानन चौधरी साहब एक बार फिर हमारे साथ जुड़ गय है आपको मेरी आवास मिल रही है आनंचौधरी साहब ठीक है आनंचौधरी साहब 2017 में आपने वादे किये दावे किये आप सत्ता में आते हैं लेकिन 2020 में एक दुखत घटना होती है जिसके बाद आपको एक बार फिर वही बाते रखनी पड़ती है एक लाइन में एक बुलेंशेर के विकास की बात है क्या मेरी अबाद क्लियर आ रही है हाँ बिल्कुल क्लियर आ रही है तो स्वास्त और सड़क तो ऐसे विसे हैं जिनकी सबसे ज्यादर आवश्यक्ता होती है स्वास्त के छेत्र में अगर देखने तो बुलेंशेर मेडिकल कॉलेज 250 करोड का लागत्ता अपने आप में एक वील का पत्थर सावित होगा बुलेंशेर के अंदर लेया लेल में इस्टेशन वो भी बुलेंशेर विलहन सबा में है महन्य विधायद जी के द्वारा रहना में ओपीडी चालू कराना प्रिसप के दर चालू कराना ऑक्सीजन प्लांट लगवाना इससे 20 वाओं लावामिंग होने वाले हैं आज सब्सक्राइब बुलेंशेर डिस्टिक होस्पीटर में वहां भी ऑक्सीजन प्लांट करने वा कि अब तक 50 करोड की शर्डग हों तो अब तप 50 करोड की सड़को 54 करोड की शलक वारा अरण चौद्रीशाओं आपकी तिवी स्क्रीम देख ए कि उपर आपकेcake के विजुल चल रहां विजुल सब्सक्राय के आ क्या है सड़क के हाल विज्वल्स में समझ पा रहे हैं देखे अभी अठारे साथ निर्माना जुही ने एक साथ सारी सड़क नहीं बनती ऐसी कोई गाउं नहीं है जहां सड़क ना बनी हो और बाकी अभी पिरकिरिया में चालू है टेंडर होती है आठ करोड के अभी टेंडर के लिए है उनका में काम सुरू हो जाएगा ठीक है दर्शक भी हमारे साथ जुड़ेंगे वह आप से लगी सवाल करेंगे वह बताएंगे अदरसल हकीकत क्या है बुलन शेयर की वह बताएंगे आपको आप के लिए विजुल भी दिखाते रही है विजुल जुड़ा जुड़ेंगे स्क्रीन पर विजुल स्लगाईगे स्क्रीन पर यह बुलन शेयर से आरण चौधरी साहब बीजेपी नेता हमारे साथ जुड़े हुए हैं उनसे बाचीत कर रहे हैं और ऐसे में दर्शक भी ह इसको दिखा रहे हैं समझा रहे हैं आनन्द चौधरी साहब ने कहा कि 50 करोड की लागत से सडकों को बनाया जा रहा है लेकि सडके दरसल ये बता रही हैं कि अगर यहां पर कोई दुरगटना होती है तो उसका जिम्मेदार कौन होगा इसको समझने की कोशिश कर रहे हैं इ जो भी कॉल आ रही है उसको ले लीजिगा उस कॉल सम बाचीत करेंगे साथ ही साथ यहां पर आनन्द चौधरी साथ जुड़े हुए हैं आनन्द चौधरी साथ अब एक चीज़ और समझाएगा कि सिक्षा को लेकर क्या कुछ आपने बुलंद शेहर को दिया क्योंकि बुल सिख्षा का सवाल है तो बुलंद शेहर विधान सवा के अंदर के डिग्री कॉलिज हैं बनस्पत अगर जिलिय का हिसाब लगाएं तो बुलंद शेहर में डिग्री कॉलिज जादे बैठ हैंगे आई-पी कॉलिज का ब्रवन बना है दिली रोट पर उसमें बीसीय और वैसे सब्सक्राइब करें जाने की कोशिश कर रहे कि आखे बुलंद शेहर में क्या को चल रहा है बुलंद शेहर क्या कहता है बुलंद शेहर क्या कहता है बुलंद शेहर सदर सीट एक और सीट वारी चाहती है इसले वारी चाहती है क्योंकि बुलंद शेहर एक बड़ा जिला है खुद में और बुलंद शेहर की जो सदर सीट है उसका प्रभाव बहुत है उसका प्रभाव उत्रप्रदेश पर देखने को बलता है ऐसे में हमारे साथ समाजवादी पार्टी से राहुल यादव और आनल चौधरी दोनों लोगों को स्क्रेड पहले शगाव आपका बहुत-बहुत स्वावत है मेरा गाओं मेरा देश है जी आपने बहुत-बहुत है तो यह एक दरातल पर आपके सामने रूप दिखाई दे रही है मुझे जो तबीर में यह वह आदे इनके काम के और अगर स्वाथ विवस्ता की बात की जाए तो लोगों ने कारों में और गाडियों में दम तोर दिया जो चुनाव आपने देखा कोरोनर टाइम में नहीं वह लोगों लोगों ने जान दे दी मजबूर लोग पर क्राटव पर कदम हो गए यह स्वास के हालार से चले ठीक आप तो लेता है राजक्ति पाते हैं जिसकी वज़े से आई दिन एक्सेंट हो रहे हैं मैं आप चैनल की माध्धम से पूफिना चाहता हूँ मेरे मेरे में अग्यादों की से कि बुलंड शेयर में बासावाता चोड़ी के बिला चोड़ी है पूरे उक्रदेश में पांच साल के कारेकाल में अगर एग भी नोने जिन प्रदेश कर दाया हो यह मुझे उज़े करन अगर चाहता है पूरे पूरे पांच साल की सब्कार में अगर भी नोने प्रदेश करा लगा हो यह तो आनन चौधरी सहाब आपके यह फिर राहुल अदव साब आपके बैग्राउंड से शूरा रहा है उसको थोड़ा सा कम करने की कोशिश करीगा है फोन स्पीकर पर रखा चलिए ठीक है तो बातचीत करने की दुबारा कोशिश करेंगे शायद कुछ टेक्निकल परिशानी की वज़े से यहाँ पर रुखना पड़ थमना पड़ रहा है तो बुलन शेहर की बात कर रहा है ऐसे मैं आपको बता दें कि दर्शक भी लगातार कॉल जा रहा है दर्शक का एक यूवा क्या कहता है बुलन शेहर की बहला क्या कहती है एक ग्रहनी क्या कहती है एक बिरोजगार जो रोजगार की तलाश में भटक रहा है वो क्या कुछ कहता है इसको जानने की समझने के हम लगातार कोशिश करेंगे लेकर उससे पहले कॉलर्स भी जुड़ेंगे उ कॉलर जुड़ा हुआ हमारे साथ बहुत-बहुत स्वागत है आपका नाम बताइए अपना ताप रोहिद रोहिद साब बताइए क्या कह रहे हैं बुलंग शहर पर चर्चा चल रही है दोनों तरफ नेता हैं एक तरफ विपक्ष के नेता हैं तो दूसरी तरफ जो सक्ता में आसीन है वो नेता है दोनों अपने बाते रख रहे हैं आप क्या कहते हैं दर्शक जी देखिए मैं यह कहना चाहता हूं जी पुलंग शहर में रोडों की बहुत पुरी हालत है रोजकार के कोई साधन नहीं है नोयटा दिल्ली भागना पड़ता है स्वास्त तो यदी अगर मेरे परिवार में किसी कोई पीमारी हो जाती है एक सकेंदा हो जो में नोयटा है दिल्ली जाना करेगा एक सब्सक्राइब जुड़े हुए हमारे साथ ठीक आनन साहब जड़ा एक दर्शक का कॉल आया है रोहित नाम बता है इनों अपना उनकी बाते सुनिएगा वो क्या जी मैं इनते यह जानना चाहता हूं जो पुलेंटेर की है यह स्वास की हो यह तब तक सुद्रेगी जी हाँ नहीं नहीं आनन जी बोली बोली है जो मेरे हाई मेरा युद्वा बोल रहा है कि रोजगार की जो समस्या है समाजवादी सरकार ने अपनी गुल्टाकरदी के दम पर शक्रावाद ओद्योगिक जेत को बिल्कुर तहस नहस कर दिया था तो जो पत अपनी अपनी फैक्रियां छोड़कर जा रहे थे आज पंच साल के अंतरान पर आप गिर सकते हैं तो पुरानी फैक्रिय भी चाहत हुए इन है और वहाँ नई इत्मी कंपनिया लगी है उसमें जिलेंके तज्जारों यूब रोजगार प्राप्त किये हैं जी तो रोजगार प्राप्त कर रहा थी उसमें रोध कैसे चुट गया है रोध की मेता जी पुझे लगा है वो की से लड़ रहा है है एक वार फिर से बताईएगा क्या कर रोज है आपने मैं इनसे जाना जाता हूँ यह विरोजगार सरकार दे रही है कि चिकच्छ कुंपर उळीरुजगार मिललं जो क्योंनि उनकी तंस्साम हुर। हमारे संविरा कर्मी आज पैरे ले मम देख ते ने हुआ हम देखंग रहता है! और यह गेंदर यह की ट्या-केतर अंगनवाध करते हैं कि ये क्यों पॉरही है?? ठीक है, आरन जी इनका जवाब दीजेगा, फिर धन्यवाद करेंगे रोहिजी का, आप जवाब दीजिए रोहिजी का जो question था, question था, उसे एक वार आप repeat कर दीजिए, उनकी आवाज जाते के लिए नहीं आ रहे हैं कि अगर आप कह रहे हैं कि रोजगार के मेले लग रहे हैं, इसके बावजूद सिक्षक सड़क पर क्यों परदर्शन कर रहे हैं, उनका कहना है कि सिक्षकों को बेतन नहीं मिल रहा है, समिधा कर्मियों को बेतन नहीं दिया जारा आपकी सरकार के, बुलंद शायर की बात कर द में आप पंपनी में जाये जाये इसकल समय यो प्रोग्राम चलाए उसमें क्या इनों भागी लिया दूसरे कॉलर भी चुड़ेंगा हमारे साथ उसरी बाचित करें तो अब लेटर आया होगा ठीक है और रही रोजगार के साथ मैं सुरुप्छा के आपको बात बताया देता हूं समाजवादी सरकात में काली नदी पर पुल है उस पर काली नदी के पुल को घेर कर विशे समदाय के लोग सब्जी वेपर करते थे और आती जाती बच्च्छों के सामने इन दौरती सब्टों का इस्तेमाल करते उनों सब्जी पीची है यह पुरा बुलई सहर जानता है आज वो चालो है वहाँ किसी परिकार का गोज़ती पर नहीं है रश्टा चाह फतम हुआ है पती जर्मन फतम हुआ है और रही इस चड़क की बाद जो आपने दिख अरण जी मुझे यह बात रखने में कोई संकोच नहीं है कि उत्ता प्रदेश में जब चुनाओ होते हैं तो जाती एक महतवपूर खेल खेल देती है आखरी में पूरे पांच साल तक हर व्यक्ती जनता एक सब्सक्राइब पांच साल जनता बात तो करती है मुद्दों के मह हैंगाई का विरुजगारी का तरह तरह के मुद्दे रखती है लेकिन ऐसा देखा गया है उत्ता प्रदेश की जब हम चर्चा करते हैं बातचीत करते हैं उत्ता प्रदेश के चुनाओं के वारे में जो हम पढ़ते हैं तो देखते हैं कि विक्ति जाती पर जादा बोट ड जातियों के वो सब अभ अखिलेश यादव के कुन्बे में शामिल होते नजर आ रहे हैं तो इससे आपको कहीं कुछ घाटा होता नजर नहीं आता देखें अब शूज बल्गों की कड़ी है ये चलने वाली नहीं है निशाद पार्टी की बात कर रहे हैं जो संबाद आई है दिवासों की देख रहे हैं और जब यहां मेडिकल कॉलिज बनेगा तो इतने लोगों को रोजगा उपला दो आपने निशाद पार्टी के साथ तो फिर अगर आपने विकास इतना ज्यादा किया है तो फिर आपको सहरा क्यों लेना पड़ा आपने निशाद पार्टी के साथ गटबंदन की बात क्यों की है मचवारों केवटों इनके वोट मिल जाए इसलिए हमने कभी भी यह नहीं कहा कि भात जम्ता पार्टी केंदर में देख लो या परतिश में आम इसलिए हमारा अकर यह इतने ही वह हैं तो चोटी-चोटी पार्टीयों से इनके दोदो सीट बालों से जिनके एक दोनों सीट भी नहीं है इनका तो उनसे भी घटबंदन है इस प कि आम की आस्ता क्यों चले गया है तिक कोच मेलिद दो चले गया था uy there मैं तुकांची होना कोई बुरी बात में लेकिन अच्छी में आप उनको वो पद्लीट इपा रहे थे जिसकी वो अकांग्शा रखते हुँ थे चलिए ठीक एक और कॉलर अबारे साथ जुडगा है बादो स्वागत है आपका नाम ताइए अनुज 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 परिक्षा है रदे रद्द की जा रही है जिसके आप इन ऐट की परिक्षा रद्द की गई है तो वो परिक्षा तो हो जाएगी ना उसके लिए कहा गया हmişा ह्या है कि ठीक है ठीक है तो आरेंग जी मेरुचारी की यह बड़ी समस्स्या अरें गया रोजगार दिया जा सके युवाओं को दिल्ली न भटकना पड़े लॉड़ा न जाना पड़े क्या बुलंड शेयर में वरस्ता हो सकती है संभव है बिल्कुल जुमान साथ गो सकती है चो नहीं हो सकती कि मेडिकल कॉलिस बन रहा है आप बताईए मेडिकल की दुपान भोलेगा बच्चे जो मात रहेंगे बाहर के आकर उनके लिए भोजन की विवरस्ता है उनके लिए आने जाने की विवरस्ता करने है तो परोज शुरूप से बहुत रोजगार उपनाब्द होता है तब ब्योग मिलता है बड़ी कोई परस्ता बनती है तो रोजगार मिलता है ठीक है तो आप तरु सक्सेना साब जुड़े हुए है अगर यह प्रदेश होता तो आज विशु का च्टी नंबर का देश है उत्ता प्रदेश चलिए ठीक है तो तरु जी कह रहा है कि बीकॉम कर रखा है इनको कहां फिट करेंगे आप अगर कर सके अगर बता सके तो कि बीकॉम कर रखा यह एकाउंटेंसी का कोर्स करें बहुत ऐसी कंपणिया जिसमें आज भी अब इंके लेखा विभाग में अभी तक कमी पूरी नहीं हुई है थाली एक बीकॉम कर लिया उसके साथ अगर अगर पूरी सी छे मनगे का डिपलोमा होता उसे करें और अपना क तरिनाट जी रोजगार पावस्ट में लेगा, मैं इतार दे तो कर दो करना भी करता हूँ सब कुछ जानेगे, क्योंकि कारिकरम लगातार जारी है कर ले अगली विधान सबा के साथ हाजर हो जाएंगे और आपको बताएंगे कि आखिर उस विधान सबा में क्या कुछ चल रहा है आज बुलंट शेहर की बात की झाल झाल